SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम कक्षा 10 विज्ञान और टेक्नोलॉजी विषय के बारे में चैप्टर 3 धातु और अधातु के बारे में आगे अभ्यास करेंगे। उसका जो आज का टॉपिक रहेगा वो है धातु का क्षरण। आज का जो टॉपिक होगा वो है धातु का क्षरण। अभी ये क्षरण किसे कहते हैं, ये क्षरण क्यों होता है, उसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। पहले तो धातु का क्षरण किसे कहते हैं, हमें पता है, हम सब जानते हैं कि जब नमी वाली ऋतु होती है, जैसे कि बरसात की ऋतु के अंतर्गत कोई लोहे की वस्तु होती है, उसके ऊपर जंग लग जाता है। वो जंग का कलर थोड़ा बहुत बादामी रंग या कत्थई रंग का होता है और उसे ही हम क्षरण की प्रक्रिया कहते हैं। कोई भी लोहे की वस्तु को अगर यदि हम बरसात की ऋतु में खुला छोड़ दे तो आप देखोगे कि उस वस्तु के ऊपर थोड़ा बहुत काले कत्थई रंग का या बादामी रंग का थोड़ा बहुत जम जाता है, कुछ पदार्थ जम जाता है। इस प्रक्रिया को हम कहते हैं क्षरण। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इस प्रक्रिया के अंतर्गत होता क्या है कि जो धातु की खुली सतह होती है, धातु की जो खुली सतह होती है, वो धातु की खुली सतह की प्रक्रिया जो होती है वो हवा के O2, CO2 या तो नमी के साथ होती है। ये प्रोसेस में होता क्या है, क्षरण में होता क्या है कि जो धातु की खुली सतह होती है उसकी प्रक्रिया होती है O2, हवा के अंतर्गत जो भी ऑक्सीजन रहा होगा, जो भी कार्बन डाइऑक्साइड रहा होगा या तो जो भी नमी होगी, उसके साथ प्रोसेस होती है, उसके साथ अभिक्रिया होती है और उस अभिक्रिया के अंतर्गत ये जंग लगने की प्रोसेस होती है और इस प्रक्रिया को हम क्षरण कहते हैं। तो परिभाषा के तौर पर हम ये कह सकते हैं कि धातु की खुली सतह, धातु की खुली सतह की प्रक्रिया हवा के O2, CO2 या नमी के साथ होती है, तब धातु की खुली सतह के ऊपर जंग लगता है। इस प्रक्रिया को हम कहते हैं क्षरण। क्या कहा? धातु की खुली सतह जो भी होगी उसकी प्रक्रिया हवा के O2, CO2 या तो नमी के साथ होती है और इस प्रक्रिया को हम कहते हैं धातु का क्षरण।
जैसे कि अलग अलग वस्तु होती है, उसके ऊपर जब भी जंग लगता है तो कलर थोड़ा अलग अलग बनता है। जैसे कि चांदी की वस्तु होती है, वो चांदी की वस्तु थोड़े समय बाद हवा में हम रखते हैं तो काली पड़ जाती है। चांदी की जो भी चमकीली वस्तु होती है, उसको यदि हम हवा में थोड़ा समय खुला रखते हैं तो वो चांदी की वस्तु थोड़े समय के पश्चात काली हो जाती है। ये काली होने का रीज़न क्या है कि वो सिल्वर मतलब चांदी की खुली सतह की प्रक्रिया इसके साथ होती है और प्लस हवा में एक वस्तु और भी होती है सल्फ़र, जो काले रंग का पदार्थ होता है। इन सभी के साथ प्रक्रिया होती है और उसकी सतह पर A G two S silver sulphide का परत लग जाता है। इसीलिए चांदी को यदि हम हवा में खुला रखते हैं, तब चांदी हमें थोड़ी काली दिखती है। इसके पीछे का एकमात्र रीज़न यही है कि सिल्वर जो होता है, चांदी जो होती है, उसे हम हवा में खुला छोड़ते हैं तो वो जो सिल्वर होता है या तो वो जो चांदी होती है, वो हवा के अंतर्गत O2 होता है CO2 होता है, नमी होता है, सल्फ़र के कण भी होते हैं। जब हम गाड़ियाँ चलाते हैं उसके पीछे जो धुआँ निकलता है उसके अंतर्गत सल्फ़र के कण भी होते हैं, काले रंग का पदार्थ है। तो इनके साथ प्रोसेस करके सिल्वर सल्फाइड बनाती है। सिल्वर सल्फाइड का जो स्वयं का रंग होता है वो काला होता है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि चांदी को यदि हम हवा में खुला छोड़ते हैं तो उसके ऊपर काले रंग का परत लग जाता है। उसी प्रकार की हम चर्चा करते हैं तो कॉपर की चर्चा करें तो कॉपर क्या होता है? तो कॉपर जो होता है वो हवा के कार्बन डाइऑक्साइड के साथ प्रक्रिया करता है और कॉपर की सतह पर हरे रंग का दाग लगता है। हरे रंग का दाग लगता है, वो हरे रंग का जो दाग होता है वो दाग होता है, उसका कारण होता है कॉपर कार्बोनेट। वो हरे रंग के दाग का एकमात्र कारण है कॉपर कार्बोनेट। क्या है? हरे रंग के दाग का एकमात्र कारण यह है कॉपर कार्बोनेट। तो हम इजीली वस्तु को देख सकते हैं। क्या कहा कि जो कॉपर होता है उसका भी रंग बदल जाता है, क्योंकि कॉपर हवा के कार्बन डाइऑक्साइड के साथ प्रक्रिया करेगा और हवा के कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कॉपर जब प्रक्रिया करता है, हवा के कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कॉपर जब प्रक्रिया करता है, तब उसके ऊपर कॉपर कार्बोनेट हरे रंग के परत जम जाता है और इसी के कारण कॉपर का रंग भी बदल जाता है। फिर दूसरी बात करते हैं लोहे। लोहे को, लोहा मतलब Fe, लोहे को यदि हम हवा में खुला छोड़ते हैं तो लोहा भी हवा के O2 या CO2 या नमी के साथ प्रक्रिया करता है और उसके ऊपर बादामी रंग या कत्थई रंग का परत जमता है और उसका कारण है Fe2O3, लोहे का ऑक्साइड बनता है।
तो ये हमने अलग अलग उदाहरण देखे, जैसे कि तीन उदाहरण हमारे हैं, जैसे कि एफ़ का उदाहरण है, जिसमें कत्थई रंग का परत जमता है और उसका कारण है F E two O three, लोहे का ऑक्साइड बनता है। फिर कॉपर होता है, उसमें जो रंग होता है वो हरा हो जाता है और उसका कारण जो होता है वो है कॉपर कार्बोनेट। फिर सिल्वर मतलब चांदी जो होती है वो थोड़ी काली दिखती है, हवा में खुला छोड़ते हैं तो उसका कारण है A G two S, silver sulphide. तो इस प्रकार धातुओं को हमने खुला रखा तो उसका कलर बदल गया। उसका कलर बदलने का एकमात्र कारण यह है कि वो हवा में जो कुछ भी होता है उसके साथ प्रोसेस करती है और प्रोसेस करके कुछ नया पदार्थ बनाती है और ये नए पदार्थ के कारण उनकी सतह का रंग बदल जाता है। कभी-कभार हम ये भी कहते हैं कि धातु के क्षरण के कारण फ़ायदे भी होते हैं। ऐसा नहीं है कि धातु के क्षरण के कारण ओनली नुकसान होता है, धातु के क्षरण के कारण फ़ायदे भी होते हैं। जैसे कि यदि हम लोहे के ऊपर ये परत लग जाता है एफ ई टू ओ थ्री के का, तो अंदर का लोहा जो होता है वो बच सकता है। मतलब एक प्रकार का ऐसा समझो कि अभी ठंडी की ऋतु चल रही है, ठंडी की ऋतु पर हमारी स्किन के ऊपर हम वैसलीन लगा देते हैं तो जो भी बाहर की हवा होगी वो वैसलीन के साथ प्रोसेस करेगी। इसके कारण हमारी स्किन जो होती है वो सुरक्षित रहती है। क्षरण में जो जंग लगता है वो भी कुछ ऐसा ही काम करता है कि जो ऊपर का परत होता है वो अंदर की धातु को बचाता है। पर उसमें कुछ एक क्राइटेरिया होते हैं कि कुछ धातु का क्षरण अगर ज़्यादा हो जाए तो वो वेस्ट जाता है और करोड़ों रुपए का नुकसान भी होता है। खास करके लोहे के मामले में करोड़ों रुपए का नुकसान होता है क्षरण के कारण। तो फिर हमें ये भी सोचना होगा, इस क्षरण को हमें रोकना होगा। इस क्षरण को हम कैसे रोकें, तो उसके लिए अलग-अलग आइडियाज़ है। जैसे कि धातु की खुली सतह पर हम रंग लगा देते हैं। कुछ भी करके हमें यहाँ पर एक काम करना है, धातु की खुली सतह का हवा के साथ संपर्क रोकना है। धातु की खुली सतह को हवा के साथ संपर्क रोकना है। ठंडी की सीज़न है, ठंडी की ऋतु है, अभी आप जानते हो कि ये ठंडी के कारण आपकी स्किन ड्राई भी होती है, स्किन क्रैक भी होती है थोड़ा बहुत। तो उसके कारण आप क्या करते हो, आपकी स्किन डायरेक्टली हवा के कांटेक्ट में न रहे वैसा काम करते हैं। उसके लिए आप स्वेटर पहनते हैं, जैकेट पहनते हैं, शॉल ऊपर डालते हैं, अदरवाइज़ एक्स्ट्रा वस्तु में कैप पहनते हैं, प्लस अलग-अलग मॉइस्चराइज़र्स जैसे कि वैसलीन है वो अपनी स्किन के ऊपर लगा देते हैं ताकि हवा का डायरेक्ट संपर्क हमारी स्किन के साथ रुकता है। यहाँ पर भी हम यही करेंगे कि धातु की खुली सतह के ऊपर रंग लगा देंगे।
और इसी के कारण हवा का जो डायरेक्ट संपर्क धातु की सतह के साथ होता है वो नहीं होता है और परिणाम स्वरूप जंग नहीं लगता और क्षरण रुकता है। रंग लगा देते हैं, फिर तेल भी लगा सकते हैं, या तो ऑयल लगा सकते हैं या तो ग्रीस लगा सकते हैं, चिकने पदार्थ भी हम लगा सकते हैं, ऑयल या तो ग्रीस जैसे चिकने पदार्थ लगाकर भी हम ये क्षरण को रोक सकते हैं, रोक सकते हैं। क्यों? क्यों रोक सकते हैं? क्योंकि ये भी हवा का जो संपर्क होगा वो धातु की खुली सतह के साथ नहीं होने देगा। फिर एक और बात है कि जो हम धातु की सतह के ऊपर, धातु की सतह के ऊपर अधिक सक्रिय धातु का आवरण लगाएंगे। धातु की सतह के ऊपर, ये जो धातु की सतह है उसके ऊपर इससे भी अधिक सक्रिय धातु का आवरण लगाएंगे। मतलब ये धातु जो ऊपर आवरण लगाते हैं, ये धातु इस धातु से ज़्यादा सक्रिय होती है और इस सक्रियपने से बाहर की हवा जब भी प्रक्रिया करेगी तो पहले इसके साथ करेगी, फिर इसके साथ करेगी, और ऐसा करने से ये धातु बच जाती है, इस धातु का क्षरण होता नहीं है। फिर ये जो धातु होती है, जिंक धातु का जो स्तर लगाया गया लोहा, ये सपोज लोहे का टुकड़ा है और उसके ऊपर हम जिंक धातु का आवरण लगाते हैं। जिंक धातु का परत लगाया गया लोहा, उससे हम गैल्वेनाइज्ड आयरन कहते हैं। गैल्वेनाइज्ड आयरन, जिंक धातु का परत लगाया गया लोहा, उसे हम गैल्वेनाइज्ड आयरन कहते हैं। और इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे? इस प्रक्रिया को हम कहेंगे गैल्वेनाइजिंग। इस प्रक्रिया को हम कहते हैं गैल्वेनाइजिंग। जिंक धातु का परत लगाया गया लोहा, उसे हम कहते हैं गैल्वेनाइज्ड आयरन, और इस प्रक्रिया को, इस प्रोसेस को हम कहते हैं गैल्वेनाइजिंग। और उसके अलावा हम धातु का क्षरण, धातु के ऊपर हम इनेमल पेंट का आवरण भी लगा सकते हैं। इनेमल पेंट मतलब चिकना एक पदार्थ है। फिर योग्य रासायनिक पदार्थ जिसे हम निरोधक कहते हैं, उसे भी हम धातु की खुली सतह पर लगा सकते हैं। योग्य रासायनिक पदार्थ जिसे हम क्या कहते हैं, निरोधक, उसे भी हम धातु की खुली सतह के ऊपर लगा सकते हैं। प्लस एक और बात, इम्पोर्टेंट बात, कि मिश्र धातु का उपयोग करके भी हम ये क्षरण को रोक सकते। वो कैसे? जैसे कि लोहा होता है, उसके ऊपर जंग लगता है, पर यदि लोहे में हम कार्बन मिला दे तो वो स्टील बनता है और उसके ऊपर जंग लगता नहीं है। फिर लोहे में यदि क्रोमियम और निकल मिला दे तो स्टेनलेस स्टील स्टेनलेस स्टील बनता है, जो थाली में आप खाते हो, वो स्टेनलेस स्टील की थाली। आप जानते हो कितनी भी पानी में रहे, कभी उस पर जंग नहीं लगता है। उसके पीछे का एकमात्र कारण यही है, क्योंकि मिश्र धातु है। अकेला लोहा होता है तो उसके ऊपर तुरंत जंग लग जाता है, पर उस लोहे में यदि थोड़ी ही मात्रा में, यहाँ पर हम जो कार्बन डालेंगे उसकी मात्रा होगी लगभग लगभग zero point zero one percentage, उसकी जो मात्रा होगी वो लगभग लगभग होगी zero point zero one percentage से लेकर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच परसेंटेज। पर ये ये थोड़ी प्रमाण अच्छी मात्रा है। मतलब एफी में हम zero point zero five percentage लोहा कार्बन मिला देते हैं तो स्टील बन जाता है और उसके कारण उस पर जंग नहीं लगता है। अभी आप सोचो कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच परसेंटेज की हम बात करते हैं तो कितना होता है। सपोज़ मान लीजिए कि हज़ार के जी लोहा हम यूज़ करते हैं, हज़ार के ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच परसेंटेज निकालते हैं तो हज़ार गुणा पाँच बटे में सौ और ये परसेंटेज के सौ कट हो गए, फिर ये भी कट हो गया, मतलब ज़ीरो पॉइंट ऑलमोस्ट पाँच ग्राम कार्बन मिलाना है। कितना? ज़ीरो पॉइंट पाँच ग्राम कार्बन मिलाना है। थोड़ा बहुत ज़्यादा भी मिला सकते हो। तो हम ये सोचते हैं कि ये ज़ीरो पॉइंट पाँच ग्राम कार्बन मिला देने से अगर हमारा हज़ार किलो लोहा बचता है तो अच्छी बात है। इसलिए हज़ार किलो लोहे में यदि हम ज़ीरो पॉइंट पाँच ग्राम कार्बन मिला देते हैं, सॉरी ज़ीरो पॉइंट पाँच के जी के जी कार्बन मिलाते हैं, हज़ार के जी लोहे में ज़ीरो पॉइंट पाँच के जी लोहा मिला देते हैं तो भी हमारा काम सरलता से अच्छा हो जाता है और हमारा जो हज़ार के जी कार्बन है, उस हज़ार के जी जो लोहा है उसके ऊपर जंग लगता नहीं है। क्या कहा? हज़ार के जी लोहे को बचाने के लिए हमें उसके अंतर्गत ज़ीरो पॉइंट पाँच के जी कार्बन डालना होगा, जिसके कारण हमारा जो भी हज़ार के जी लोहा है वो अच्छी तरह से जंग नहीं लगता वैसा लोहा बन जाता है। तो ये है अलग-अलग मिश्र धातु जो लोहे का क्षरण रोकने के लिए अलग-अलग उपचार थे। यदि इस वीडियो को आप अच्छी तरह देखते हैं और ये वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा और इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि जो भी वीडियो आने वाले हैं या तो नए आएंगे वो आपको जल्द से जल्द मिल सके। धन्यवाद।